सोलन में पुलिस लगतार नशा माफिया पर अपना सिकंजा कस्ते जा रही है पिछले एक वर्ष में लगतार नशा माफिया की धर पकड़ की जा रही है जगा जगा पुलिस ने अपने गुप्चरों को नशा माफिया के पीछे लगाया है सोलन में कोई भी छोटी बड़ी हरकत होती है तो पुलिस, CID और SIU मिलकर नशा माफिया को सलाखों के पीछे पहुंचाने में देर नहीं लगाती यही बज़ा है कि अब नशे के सोदागर सोलन का रुख करने से पहले सोच में जरूर पढ़ चुका है अधिक चानकारी देते हुए जिलापुलिस अधिक शक मधुसूदन शर्मा ने बताया कि इस वर्ष उन्होंने कुल 71 मामलों में 97 लोगों को गिर्फतार किया है जिनके पास से 4 किलो 463 ग्राम चर्स, 41 ग्राम अफीम और 124 ग्राम 399 मिली ग्राम चिटा पकड़ा है उन्होंने बताया कि इस माह में 19 केस नार्कोटिक्स में दर्ज कर 24 लोगों को गिर्फतार किया गया है जिसमें से एक नेपाली और एक नाइजीरियन है उन्होंने कहा कि आने वाले समय में पुलिस और भी सक्ति के साथ नशा माफिया पर नजर रखेगी और अपनी मुहीम यूही जारी रखेगी उन्होंने इस थानी जनता से सहयोग की अपील की है ताकि नशा माफिया को जड़ से समापत किया जाएगी पुलिस नशे के खिलाफ जो अभियान है उसको जारी रखा हुआ है और उसको जारी रखते हुए पिछले महीने कुल उन्नीस केस जो है नडी पियस एक्ट के अंतरगत दर्ज किया गया है जिसमें 34 वेक्तियों को ग्रिफतार किया गया है उनमें से 32 भारती हैं एक नेपाल मूल का बताता है इस में हमने 4 किलो 363 ग्राम और 92 मिली ग्राम चरस 44 ग्राम अफीम और 124 ग्राम 398 मिली ग्राम चिट्टा टकड़ा है इस साल में अभी तक हमने नार्काटिक्स में 106 वेक्तियों को ग्रिफतार किया है उनमें से 97 भारती हैं छे नेपाली मूल के और 3 विद सोलन की जनता हमें बहुत सहयोग दे रही है और मुझे उमीद है कि आगे भी सहयोग देती रहेगी और हम इस अभ्यान को जारी रखेंगे एंस्टा न्यूस के लिए सोलन से अमरप्रीत पुंच की रिपोर्ट